हमारे YouTube चैनल में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब देन है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हां, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। किसी की इच्छा तो नहीं होती है कभी भी अस्पताल जाने में, कभी भी दवाई खाने में। किसी को अच्छा नहीं लगता कि सर्जरी टेबल पर जाके वो लेटे, मगर कुछ हमारी लापरवाही और कुछ हमारी मजबूरी, साथ-साथ कई ऐसी घटनाएं जीवन में हो जाती है कि हम ना चाह के भी ये सारी चीज़ों को फेस करना होता है। फिर भी कोशिश करनी चाहिए कि हम दवाई ना खाएं या फिर एकदम कम से कम खाएं, अस्पताल बिल्कुल ना जाएं, अगर बहुत ज़रूरत होती है तभी जाएं। ये सब के लिए हमें थोड़ा सा मेहनत दोस्तों करना पड़ेगा। मुझे पता है कि आप सारे लोग बहुत मेहनत कर रहे हो अपने लिए। जो हमारी प्रयास है वह यह है कि आपको एजुकेट कर सकें, आपका नॉलेज के लेवल को बढ़ा सकें, आप मेडिकली जो नॉलेज है, जो बीमारी के बारे में जानकारी होनी चाहिए, वो आप तक सही ढंग से पहुंच सके। दोस्तों, आप देखते होंगे सामने मैं ग्लास में कुछ जूस रखा हूं, चार ग्लास भर के। ये मान के चलो एक अपने लिए, बाकी सारा आप लोगों के लिए। घर में भी आप बना सकते हो, चाहे आप घर में बनाओ या फिर आप इसको मार्केट से भी अरेंजमेंट कर सकते हो। ये है क्या, उस बात को शेयर करने के पहले मैं आपको कहना चाहूँगा, रोजाना सुबह पंद्रह बीस मिनट एक्यूप्रेशर जरूर करो। अगर दोपहर में टाइम नहीं होता है, शाम को तो जरूर कर लिया करो, चाहे बीमारी है या फिर बीमारी नहीं है। पॉइंट सारा फोटो के साथ मेरी किताब my health in my hand में दिया हूं, साथ साथ घर में कैसे अपनी इलाज कर पाओगे अलग अलग बीमारियों का, उसका home treatment, ayurvedic home treatment के माध्यम से अपना घर में कैसे इलाज कर पाओगे, पूरी जानकारी। मेरी किताब ये है अंग्रेजी, ये अंग्रेजी वाली किताब जिनके पास नहीं है, जो हिंदी नहीं समझ पाते हो, नहीं पढ़ पाते हो, वो ये किताब जरूर मंगाए अंग्रेजी में। जिन लोगों को हिंदी आती है और हिंदी में कंफर्टेबल हो, वो हिंदी में इस किताब को online Amazon से मंगाएं। घर में आज हेल्थ डिक्शनरी रखें, हमेशा इस्तेमाल करो और हर पल ये आपका साथ देगा, आपको दवाई और अस्पताल से बचाएगा। इसी वादे के साथ आज का वीडियो दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे बड़ी समस्या दोस्तों क्या है, वो है Diabetes. पूरे धरती में अगर किसी को पूछ लो, शुगर एक घातक समस्या है और ये बढ़ने के कारण, शुगर की बीमारी होने के कारण बाकी बीमारी हमारे शरीर के ऊपर हावी हो रहे हैं, क्योंकि शरीर हमारा कमजोर हो रहा है। तो दोस्तों बहुत सारी बातें आपको भी पता है, मगर ढंग से कैसे करोगे वो मैं आपको समझा रहा हूं। इसमें मैंने क्या मिलाया हूं, यह jamun के गुठली का पाउडर है, साथ साथ करेले का Juice है। यानी इस पानी में क्या रहा आपका, करेले का Juice और jamun के गुठली का पाउडर, ये दोनों को मिला के हमने अभी फिलहाल ये अराउंड साढ़े छः सौ एम एल मैंने तैयार किया हूँ। तो हमारे घर में अभी कुछ गेस्ट आए हैं, वो भी सारे पियेंगे, साथ साथ आपके लिए वीडियो भी दोस्तों बन जाएगी, यही मेरी प्रयास भी है। अब ये सिर्फ शुगर को दोस्तों कंट्रोल नहीं करता, आप जानकर हैरान रहोगे, स्किन की बीमारी से शुरू करके, हाजमा से शुरू करके, हमारे नसों की समस्या तक, joint pain, हमारे कमजोर हड्डी, ऑस्टियोपिनिया, ऑस्टियोआर्थराइटिस, रिमाटॉइड आर्थराइटिस, हमारा गाउट का समस्या, साथ साथ cervical spondylosis, lumbar spondylosis, ankle में पेन, हील में पेन, हर एक में दोस्तों काम करता है। तो पहले मैं आपको जानकारी देता हूं कि jamun का गुठली क्या-क्या फायदा करता है और उसके बाद बताता हूं karela दोस्तों क्या-क्या फायदा करता है। फिर जब दोनों मिल जाता है, शुगर दोस्तों बहुत इजीली आप कंट्रोल कर पाते हो। सबसे अच्छा है घर में बनाओ, कैसे बनाओगे वो भी आज आपको शेयर करूंगा। अदरवाइज बहुत सारी चीज़ें दोस्तों मार्केट में मिलती है, मगर मार्केट से खरीद के आप इस्तेमाल ना करें। अभी भी मैं बताना चाहूँगा, घर में बनाओगे तो 10 गुना ज़्यादा ही आपको फ़ायदा देगा। jamun के गुठली में एंटी डायबिटिक गुण दोस्तों पहले तो पाया जाता है। यह Diabetes टाइप 2 के मरीजों के लिए बहुत ही लाभकारी है दोस्तों। यह ब्लड शुगर को नियंत्रित करता है। ऐसे में Diabetes के मरीज को jamun का गुठली बहुत ही फायदा देता है और ये जब दोस्तों karela के साथ मिल जाता है, लाजवाब फायदा दोस्तों होता है। बट karela का बात हम थोड़ी देर में जानेंगे, पहले इस बारे में और चर्चा कर लें। jamun की गुठली में एलेजिक एसिड की मात्रा दोस्तों पाई जाती है। तमाम शोध बताते हैं कि एलेजिक एसिड बढ़े हुए ब्लड प्रेशर को कम करने में काफ़ी मददगार होता है। ऐसे में हाई ब्लड प्रेशर के मरीजों के लिए ये एक रामबाण उपाय है दोस्तों। इसके इस्तेमाल से ब्लड प्रेशर को कम करना बहुत ही आसान हो जाता है, यानी बिना दवाई खा के भी आप ब्लड प्रेशर को कम कर सकते हो। तमाम विशेषज्ञों का मानना है कि एलेजिक एसिड के प्रयोग से ब्लड प्रेशर लगभग 40% तक आप कम कर सकते हो, सिर्फ इस एक ही तरीके से। साथ-साथ jamun की गुठलियों में बहुत सारा फाइबर पाया जाता है। ये जो क्रूड फाइबर होता है ये पाचन तंत्र को बेहतर करने के लिए दोस्तों काफ़ी फायदेमंद है और अच्छा साबित होता है। यदि आपको पथरी की समस्या लगातार रहता है, चाहे वो यूरिनरी ब्लैडर की हो, यूरिनरी ट्रैक्ट की हो या फिर किडनी की हो, और कई लोगों को जैसे गल ब्लैडर में स्टोन बनती है, उनके लिए दोस्तों ये बहुत ही लाभकारी है। गुठली के चूर्ण को दही के साथ मिलाकर अगर आप खाते हो तो ये दोस्तों पथरी के लिए बहुत फायदेमंद होता है। दांत और मसूड़े को अगर आप मजबूत रखना चाहते हो, सेहतमंद रखना चाहते हो, तो jamun की गुठलियाँ बहुत ही फायदेमंद है। इसमें बहुत ज़्यादा कैल्शियम होती है, इसलिए हड्डी के लिए यानी हड्डियों के बीमारी के लिए ये बहुत अच्छा होता है। जैसे ऑस्टियोपोरोसिस हो गया, ऑस्टियोपिनिया हो गया, बिल्कुल 2-3 महीने में दोस्तों ठीक हो जाती है। इसके सेवन से दांत और मसूड़े दोस्तों मजबूत होते हैं। कई बार इसके पाउडर में हल्का सा पानी मिला के भी आप सुबह-सुबह अगर अपने दांत को थोड़ा से मसाज करते हो, मसूड़े को थोड़ा मसाज करते हो, तो दांत आपका मजबूत होता है, मसूड़े से जो खून वगैरह निकलती है वो ठीक हो जाता है दोस्तों। अगर आपका बच्चा बिस्तर गीला करता है तो jamun की गुठली को पीसकर आधा आधा चम्मच दिन में 2-3 बार अगर पानी के साथ दोगे तो इससे आपको ज़बरदस्त लाभ होगा दोस्तों। अगर ठंड के कारण आपकी आवाज़ बैठ गई है तो jamun की गुठली के पाउडर से आप काढ़ा बनाइए और इसे कुल्ला कीजिए, देखोगे इससे आवाज़ स्पष्ट होगी, यानी आपको गार्गलिंग करनी है। गैस्ट्राइटिस की अगर आपको समस्या है तो jamun की गुठलियों का पाउडर आप इस्तेमाल करके इससे राहत पा सकते हो। कई बार देखा गया है दोस्तों, जिनको मुहासे आदि की समस्या होती है तो उन्होंने jamun की गुठलियाँ को सुखाकर थोड़ा पीस लें, इस पाउडर में गाय का दूध हल्का सा मिलाएं और रात को सोते समय चेहरे पे लगाएं। इससे आपको जो मुहासे होती है उससे आपको निजात दोस्तों मिल जाएगी और सुबह आपको इसको ठंडे पानी से साफ करनी है। अब मैं आपको बताता हूँ कैसे इसका पाउडर दोस्तों बनाओगे। jamun को जैसे खा लेने के बाद उसका जो गुठली है उसको अच्छे से धूप में सुखा लें और एकदम जब सूख जाइए फिर इसका छिलका उतार लें। सूखने के बाद इसे अच्छी तरह से पीसना होता है, एकदम मुहिम पीस लें। रोज़ाना एक चम्मच सुबह खाली पेट गुनगुने पानी में आप सीधे ले सकते हो, या फिर जैसे मैं अभी आपको बताता हूँ करेले के जूस के साथ आप मिला के लोगे, वो अभी थोड़े देर में आपको मैं डिस्क्राइब करता हूँ। करेले का जूस के बारे में थोड़ा उसका फ़ायदा बता दूँ, फिर कैसे दोनों को मिक्स करोगे वो बताता हूँ। सबको पता है त्वचा रोग में बहुत ही लाभकारी होती है karela. अपना जो इम्यूनिटी अगर बढ़ानी है तो karela बहुत ही लाभकारी है और इससे प्रतिरोधक क्षमता बढ़ जाती है। जोड़ों के दर्द से ये राहत दिलाता है, उल्टी दस्त वगैरह में फ़ायदेमंद है। motapa अगर किसी को कम करना है वो रोज़ाना करेले का जूस लेनी चाहिए। पथरी रोगियों के लिए तो ये अमृत के बराबर है। हैजे से राहत दिलाती है, यानी डिसेंट्री से हमको बचाती है। इसके साथ साथ करेले में दोस्तों फास्फोरस बहुत मात्रा में पाया जाता है। यह कफ, कब्ज और पाचन संबंधित सारी समस्या को दोस्तों दूर कर देता है। इसके सेवन से भोजन अच्छे से पचता है, भूख खुलकर होने लगती है, constipation वगैरह दोस्तों दूर होता है। आस्थमा की जो शिकायत होती है, जिनको ब्रोंकाइटिस की शिकायत होती है, उनके लिए दोस्तों ये बहुत ही लाभकारी है। साथ साथ पेट में अगर gas बनता है, अपच की बीमारी है, तो थोड़ा बहुत karela हमेशा एडवाइस किया जाता है कि आप ज़रूर इसको लें। करेले का जूस पीने से लीवर दोस्तों मजबूत होता है, जिससे हाजमा हमारा ठीक होता है और हमारा पेट दोस्तों साफ होती है। साथ साथ जिन्हें लीवर सोरियासिस की समस्या है, फैटी लीवर की समस्या है, वो रोज़ाना करेले का जूस लेनी चाहिए। जिन्हें पीलिया बीमारी है यानी जंडिस की शिकायत हो चुकी है, उनको भी करेले का सेवन रोजाना करनी चाहिए, खास करके जूस। हर तरह का संक्रमण से दोस्तों करेला हमें बचाता है। इसके पत्तियों को भी दोस्तों उबाल कर आप इसका पानी भी सेवन कर सकते हो या फिर डायरेक्ट करेले को भी ग्राइंडिंग करके आप उसका जूस भी बना सकते हो। याद रखें इस नियम को कि उसका बीज आपको हटा देनी चाहिए। जिनको लकवा यानी पैरालिसिस हो गया है, वो कच्चा करेला का जूस अगर रोजाना थोड़ा-थोड़ा लेंगे तो उनको भी दोस्तों इससे बहुत सारा फायदा होगा। खूनी बवासीर में करेला बहुत ही दोस्तों लाभकारी है। एक चम्मच करेले के रस में आधा चम्मच अगर शक्कर लेकर आप पियोगे तो बवासीर का बीमारी दोस्तों आपकी ठीक होगी। गठिया और हाथ पैर में अगर जलन रहती है तो करेले के रस की मालिश भी आप कर सकते हो। हल्का पानी मिलाओ करेले के रस के साथ और इसमें जॉइंट को थोड़ा सा मसाज दे के छोड़ दो, दो घंटे बाद फिर साफ कर लो। किडनी की समस्याओं में करेले का उबला हुआ पानी और करेले का रस दोनों ही बेहद लाभकारी है। यह किडनी को सक्रिय कर हानिकारक तत्वों को शरीर से बाहर निकालता है। हृदय संबंधित समस्या को भी करेला दोस्तों ठीक करता है। यह हानिकारक बसा यानी जो फैट जमा रहता है हृदय के धमनियों में, उसको बिल्कुल दोस्तों बाहर निकाल देता है, ब्लड सर्कुलेशन अच्छा कर देता है, जिससे हमारा हार्ट अटैक होने का खतरा कम हो जाता है। नींबू के रस के साथ करेले का रस अगर मिला के चेहरे में लगाओगे तो पिंपल्स वगैरह दोस्तों ठीक हो जाता है। साथ साथ कैंसर से लड़ने के लिए भी करेले का रस दोस्तों बहुत ही लाभकारी है। ये जो सारी जानकारी आपको दिया वो इसलिए दिया कि आप करेले के रस के बारे में भी जान लिए, फायदे के बारे में जान लिए, और आप jamun के गुठली के बारे में जान लिए, गुठली को कैसे पाउडर में कन्वर्ट कराओगे वो भी जान लिए। अब ये दोनों को दोस्तों मिक्स कैसे करनी है, पाउडर आप बना के एयर टाइट आप बटल में रख लीजिए या डिब्बे में रख लीजिए। रोजाना सुबह फ्रेश करेला आधा लीजिए, उससे बीज हटाओ और अच्छे से ग्राइंडिंग कर लो, अच्छे से ग्राइंडिंग कर लो, थोड़ा पानी उसमें मिला लो। मिलाने के बाद उसको चाय के जो छन्नी होती है या फिर पतले कपड़े से अच्छे से छान लीजिए। लगभग आधा ग्लास से थोड़ा ज़्यादा होगा तो उसमें आधी चम्मच जो आपका पाउडर बना के रखे हो jamun के गुठली का, उस पाउडर को आधा चम्मच आप मिला के अब आप अपना जूस तैयार कर लिए। जो जो फ़ायदा मैंने अभी तक गिनती किया हूँ ये सारा फ़ायदा दोस्तों होगा।
तो आप बहुत ही शॉर्टकट में ही मैं कहना चाहता हूँ कि ये जूस आप तैयार करो घर में, सुबह पूरा एक गिलास अच्छे से पियो, आदत बनाओ। अगर ठीक से नहीं पिया जाता आधा आधा गिलास से शुरू करो, फिर धीरे धीरे क्वांटिटी आप बढ़ाओ। घर में खुद भी पियो। जो ओल्ड एज के भी लोग हैं जिनको joint pain रहता है, मसल्स पेन रहता है, अलग अलग बीमारी जो मैं अभी आपके साथ डिस्कशन किया हूँ, ये सबसे दोस्तों निजात मिल सकती है। लगातार एक दो महीना प्रयोग करो, लाभ होगा। ऐसे हजारों टिप्स दोस्तों मैं अपनी किताब में दे रखा हूँ। ACUPRESSURE जैसे मैंने बताया आपको रोजाना करनी है। और शुगर से बचने के लिए खास करके एक पॉइंट आपको दिखा देता हूँ। इसके साथ साथ यहाँ पे है शुगर का पॉइंट, पॉइंट नंबर 25, किताब में अच्छे से बताया हूँ, किताब जरूर ऑनलाइन अमेज़न से मंगाएं। ये है पॉइंट, सुबह ब्रेकफास्ट के पहले, दोपहर लंच के पहले और रात को डिनर के पहले, यानी 15-20 मिनट पहले ये पॉइंट को 50-50 बार आपको दबाना है। जितना भी शुगर है दोस्तों, चाहे 300 है, 400 है, 500 है, वो कम हो जाएगा। एक पॉइंट यहां रहा, सेम हियर, यानी दोनों हाथ में है। पॉइंट नंबर 25 पेनक्रियाज, 50 बार यहां और 50 बार यहां। ये दोनों पॉइंट को स्टिमुलेट करो 50-50 टाइम्स। सुबह ब्रेकफास्ट के पहले, लंच में 10-15 मिनट पहले और डिनर में भी 10-15 मिनट पहले। साथ साथ आपको ये लेनी है मॉर्निंग में खाली पेट। तो आज का वीडियो दोस्तों यहीं पे समाप्त करता हूं। अच्छा काम जीवन में करते रहो। ACUPRESSURE जिसे भी सीखना है, डिजिटल जो हमने तैयार किए हैं 9 घंटे और 26 घंटे का, घर बैठ के सीखो। अपने लिए तो फायदा है ही है, अगर प्रैक्टिकली जीवन में प्रोफेशनल वर्क भी करना है, काम करना है, क्लिनिक चलानी है, तो भी दोस्तों हेल्प करता है। उम्मीद करता हूं हम धीरे-धीरे और मजबूत होंगे और अपनी ताकत बढ़ाएंगे, अपना नॉलेज बढ़ाएंगे, फिर आगे बढ़ते जाएंगे बिना रुकावट के, बिना थकान के हम अपने मंजिल पे दोस्तों पहुंचेंगे। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।